जानवर भी बेहद गजब के होते हैं। आपके पालतू कुत्ते से लेकर एक जेलिफ़िश तक हर जानवर के पास आपकी मेज पर पेश करने के लिए कुछ ना कुछ होता ही है। मैं अभी उनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। इस वीडियो में जिन जानवरों का ज़िक्र है, वो टेबल पर सतर्कता और न्याय पेश करते हैं। इससे पहले कि वो सभी मिलकर जस्टिस लीग का एनिमल वर्जन बनाए, आइए बात करते हैं कुछ ऐसे आश्चर्यजनक किस्सों के बारे में जहाँ कुछ जंगली जानवरों ने इंसानों की जान बचाई। नंबर 10 इन द लायंस डेन 2005 में इथोपिया की एक 12 साल की लड़की का अपहरण कर लिया गया था। एक हफ़्ते के बाद अपहरणकर्ताओं को जब एहसास हुआ कि पुलिस कभी भी उन तक पहुँच सकती है तो उन लोगों ने इस लड़की समेत अपना ठिकाना बदलना चाहा। लेकिन इसी बीच इथोपिया के जंगलों में उनका सामना शेरों के एक झुंड से हो गया। अपहरणकर्ताओं को तो मानो जैसे शेरों ने उल्टी दिशा में खदेड़ दिया, लेकिन उन शेरों का काम शायद अभी पूरा नहीं हुआ था। पुलिस के आने तक वो उस नन्ही बच्ची के चारों ओर ऐसे खड़े रहे जैसे उसकी पहरेदारी कर रहे हों। पुलिस के आते ही शेरों का झुंड चल पड़ा, जैसे उनका काम अब पूरा हो गया हो। हालाँकि एक्सपर्ट्स के मन में उनके इस बर्ताव को लेकर मतभेद हैं। कुछ का कहना है कि शेरों ने उस लड़की को इसलिए बख्शा क्योंकि उसके रोने की आवाज़ शेर के बच्चे की तेज आवाज़ की जैसी थी, जबकि दूसरे एक्सपर्ट्स का मानना है कि पुलिस के आने से पहले वे शायद उस खाने की तैयारी कर रहे थे, जो भी हो। जाने अनजाने में शेर सवाना को थोड़ा सुरक्षित बनाने में कामयाब हुए। नंबर नौ, ईगर बीवर्स। रियल ग्विंडन अपने परिवार के साथ एक कैंपिंग ट्रिप पर गया था। उसके माता पिता एक झील में नाव पर सवार हो गए, जबकि रियल किनारे पर खड़ा उन्हें देख रहा था। अचानक कुछ ही समय में वो नाव डूबने लगी और साथ ही उनके माता पिता भी, जो उस नाव में थे। सदमे से भरा और उजड़ा महसूस करता हुआ रियल मदद की तलाश में इधर उधर भटक रहा था, लेकिन सिर्फ़ सूरज को ढलते देखना ही उसकी किस्मत थी। अंधेरा होने के साथ साथ तापमान भी गिरने लगा। अब उसके पास कोई चारा नहीं था सिवाय इसके कि वो बाहर ही रात गुजारे और वहीं सो जाए। वो जल्दी ही सो भी गया, लेकिन जब वो सुबह उठा तो उसे अपने पास कुछ गर्म और रेशेदार चीज़ महसूस हुई। उसके चारों ओर बीवर्स का एक झुंड था, जिनसे अगर उसे गर्मी ना मिली होती तो शायद उस रात को वो ठंड में जमकर मर गया होता। नंबर आठ, dolphin jump the shark. Dolphin की इंटेलिजेंस बेहद प्रसिद्ध है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि वे निस्वार्थ भी हो सकती हैं? खैर, रॉब होप्स और उनके परिवार को भी इसका पता चला जब वे समुद्र में तैर रहे थे और डॉल्फिन्स की एक झुंड ने उनके परिवार को घेर लिया। होपेस को एहसास हुआ कि डॉल्फिन्स अपने परिवार को एक साथ जोड़ने की कोशिश कर रही थी। फिर डॉल्फिन्स इधर उधर बिखर गईं और उनका बर्ताव भी काफ़ी अजीब था। तब होवेस ने पास में एक बड़ी सफ़ेद शार्क को देखा। शार्क हॉप्स परिवार का तब तक पीछा करती रही जब तक डॉल्फिन सतर्कता के साथ हरकत में नहीं आ गई। डॉल्फिन्स ने उस जानवर को दूर रखा और इंसानों के उस परिवार को बचाया। डॉल्फिन से संबंधित ऐसी एक घटना एक मछुआरे ग्रांट डिक्सन के साथ हुई, जब उनका जहाज़ डूब गया। इस हादसे में डिक्सन को काफ़ी चोटें आई और काफ़ी खून भी बहा। किसी तरह जहाज़ के मलबे के पास एक उल्टी कश्ती मिली, लेकिन उसको सीधा ना कर पाने की वजह से डिक्सन उस कश्ती को पकड़कर किसी तरह तैरने की कोशिश करने लगा। लेकिन समस्या यहाँ ये थी कि पानी में बहते उसके खून की गंध शार्क मछलियों को न्योता दे रही थी। जल्द ही शार्क वहाँ पहुँची और अपने खाने की तैयारी करने लगी। एक शार्क तो झुंड को तोड़ते हुए सीधे डिक्सन की तरफ़ बढ़ने लगी, लेकिन इससे पहले कि वो शार्क उस तक पहुँच पाती, डॉल्फिन्स का एक झुंड बीच में कूद पड़ा और उन भूखी शार्क्स को खदेड़ दिया। जहाज़ डूबने के दो दिन बाद डिक्सन को पास से निकलते किसी दूसरे जहाज़ ने वहाँ से बचाया। शायद एक्वामैन उन दिनों गश्त पर था और उसने ही उन डॉल्फिन को भेजा, या शायद डॉल्फिन सच में दयालु जीव है। नंबर सात, sea lion saves the day. Kevin Hines सन 2000 में एक टीनेजर ही थे जब वो खराब मानसिक स्वास्थ्य से जूझ रहे थे। इतना कि उन्होंने सैन फ्रांसिस्को के गोल्डन गेट ब्रिज से कूदकर आत्महत्या करने का फैसला किया, लेकिन जैसे ही वो नीचे बर्फीले पानी में गिरे तो मिस्टर हिंस को अपने इस फैसले पर पछतावा हुआ। हालाँकि हाइंस जिस रफ्तार से पानी में गिरे थे उससे उनका टखना टूट गया और रीढ़ की हड्डी पर भी चोट आई। नतीजतन वे बिल्कुल हिलडुल नहीं पा रहे थे, लेकिन उनको पानी में एक परछाई नज़र आई। जीने का फैसला करते ही शार्क के हमले की सोच उनके जहन में घर कर गई। ब्रिज पर खड़े लोग देखने की कोशिश करने लगे कि हाइंस पानी में कहाँ गिरा है। शार्क की जगह उन्हें एक समुद्री शेर दिखाई पड़ा। ऊपर खड़े लोगों ने देखा कि वो समुद्री शेर हाइंस से टकराकर तब तक उसे तैरने में मदद करता रहा जब तक कोस्ट गार्ड्स उसे बचाने वहाँ ना पहुँच गए। इस मदद के बिना शायद मिस्टर हाइंस आज दूसरों को उनकी मानसिक परेशानियों से लड़ने में मदद न करवा पा रहे होते। नंबर छह, the right to bear arms. Joino Barnaby और उनका कुत्ता कनाडा के नॉर्थ वेस्ट टेरिटरी में एक दोस्त के साथ मशरूम चुन रहे थे। जैसे वे मुड़े, उनकी नज़र एक भेड़िए पर पड़ी जो उन्हें घूर रहा था और गुर्रा रहा था। अपने दोस्त से बिछड़कर बार्नबी और उनका कुत्ता भेड़िए से बचते हुए जंगल के लंबे ट्रैक पर निकल पड़े, लेकिन वो भेड़िया भी बारह घंटे तक उनका पीछा करता रहा। थकावट और हताशा से भरी बार्नबी की नज़र एक भालू और उनके शावक पर पड़ी। तभी खुद को और अपने कुत्ते को बचाने के लिए उनके दिमाग में एक तरकीब आई। बार्नबी उस शावक की ओर बढ़ी, इस उम्मीद में कि वो मादा भालू उसकी जगह उस भेड़िए पर गुस्साएगी। ये बेशक एक जोखिम भरा कदम था, लेकिन कारगर भी साबित हुआ। उस मादा भालू ने अपने भूखे भेड़िए को अपने शावक के लिए खतरा समझकर उस पर हमला कर दिया। बर्नबी ने अपने पीछे दो जानवरों की आवाजें सुनी और तेजी से दौड़ती चली गई। अनजाने में सही पर भालू ने उस दिन दो लोगों की जान बचाई। नंबर पांच, you have got well. Yang You ने पानी की टंकी के अंदर एक मुफ्त डाइविंग प्रतियोगिता में भाग लिया था। जब भय से उनका सामना हुआ, उनके पैरों में उस भयंकर ठंडे पानी से क्रैम्प्स पड़ने लगे, जिसके कारण वो अपने पैरों का इस्तेमाल लात मारकर वापस सतह पर आने के लिए नहीं कर सकती थी। यांग यून ऑक्सीजन टैंक का भी इस्तेमाल नहीं कर रही थी, इसीलिए उनके दिमाग में डूबने का डर घर कर गया था। जैसे जैसे वो नीचे पानी में डूबने लगी, एक और बाधा दिखाई दी। बेलुगा व्हेल जो कि गोताखोरों के साथ टैंक के अंदर थी, यांग यूं के फ्लिपर के चारों ओर अपने जबड़े जकड़े हुए थी। हालाँकि यांग यून घबराने लगी थी, लेकिन स्थिति वैसी नहीं बनी जैसी लग रही थी। बेलुगा व्हेल यांग यूं को खींचती हुई सतह तक तैर गई। शुक्र है कि छोटी मछलियां और स्क्विड खाने वाली इस व्हेल के दांत भी काफी छोटे होते हैं, जिसका मतलब है कि यांग यू को कोई चोट नहीं आई। बेलुगा व्हेल की मदद के बिना यांग यू के डूब जाने की संभावना काफी बड़ी थी। एक और परोपकारी जलीय जानवर। नंबर चार, ऑलमोस्ट डेड इन वाटर। जब अभिनेता डिक वॉन डाइक छोटे थे तो वो समुद्र में अपने सर्फ बोर्ड पर तैरते हुए सो गए थे। जब वो अपनी नींद से जागे तो जमीन को देखने के लिए संघर्ष करने लगे। वो तैरते हुए कैलिफोर्निया के तट से बहुत दूर आ गए थे।
वो हड़बड़ाहट में पैडल करने लगे ताकि किसी जमीन तक पहुँच सके, लेकिन उनके बोर्ड के चारों तरफ कुछ फिन्स नजर आने लगी और उनको घेर लिया। ये कोई शार्क नहीं था, बल्कि ये फिन्स पोरपाइजेस के एक झुंड थे जो वैन डाइक को किनारे तक धकेलने में मददगार हुए। मुझे यकीन है कि इस मदद के पीछे कोई महान पोरपाइजेस रहा होगा। ऐसा ही एक और कारनामा हुआ यवोन ब्लादिस्लाविच के साथ। ब्लादिस्लाविच 1972 में एक नाव पर थी जो डूब गई थी। उसने तैरकर तट तक जाने का बहादुरी भरा विकल्प चुना। उसने जिन मुख्य समस्याओं का सामना किया उनमें से एक था उस जल का शार्क से भरा होना और दूसरा उसके पैर की चोट। जाहिर था कि खून की गंध शार्क को जरूर आकर्षित करती। ये समस्या काफी बड़ी होती अगर ब्लादिस्लाविच के पास डॉल्फिन का सहारा न होता। डॉल्फिन ने ब्लादिस्लाविच को शिकारियों से बचाने के लिए उनका पीछा किया और तैरते हुए थक जाने पर डूबने से भी बचाया। उन्होंने उसे 25 मील की लंबाई तक तैरने में सहायता की, जब तक कि वे समुद्र में एक बॉय के पास नहीं पहुँच गई जहाँ से उन्हें कोई आकर बचा सके। नंबर तीन, द हंटिंग डियर। एक पार्टी में मौज मस्ती के बाद ऑक्सफोर्ड ओहियो की एक गुमनाम महिला घर जाने के लिए निकली थी। जैसे ही वो पार्टी हाउस से बाहर आई, एक व्यक्ति ने उसे पीछे से पकड़ लिया, उसे मुक्का मारा और उसके ही पर्स से उसका गला घोंटने लगा। स्थिति जब बहुत भयावह हो गई तभी पेड़ों की ओर से किसी खलनायक का सबसे बुरा ख्वाब सामने आ गया, एक हिरण। हिरन सीधे उस महिला को नुकसान पहुंचाते हुए आदमी की तरफ भागा। वो आदमी घबरा गया और महिला के पास से बिना कुछ लिए भाग खड़ा हुआ। मामले की जाँच करने वाले सार्जेंट जॉन वर्ले का मानना है कि हिरण झाड़ियों में कहीं सो रहा था जब हंगामे ने उसे जगाया और उसके क्राइम फाइटिंग मोड को ऑन कर दिया। लोग कहते हैं कि वो हिरण अभी भी वहीं घूमता है, ओहियो के ग्रामीण इलाकों में न्याय बरकरार रखने के लिए। नंबर दो, गोरिल्ला बिजनेस। सन उन्नीस सौ छियासी में पांच वर्षीय लेवन मेरिट अपने परिवार के साथ चिड़ियाघर घूमने गई हुई थी, जब वो गलती से फिसलकर 20 फीट नीचे गोरिल्ला के बाड़े में जाकर गिर गईं। इतनी ऊंचाई से गिरने के कारण उनका हाथ टूट गया और सर में वो फ्रैक्चर हुआ जिससे वो बेहोश हो गईं। घबराहट के समय में जंबो द सिल्वर बैग उस बेहोश बच्चे के पास आया। जंबो ने लेवान की पीठ ठोकते हुए उस लड़के को दिलासा दिया और उसके पास खड़ा होकर पहरा देने लगा। लेवान जागते ही वो असमंजस और दर्द से रोने लगा। रोने की आवाजों से सभी गोरिल्ला पीछे हट गए। जंबो ने चार्ज संभाला और सभी गोरिल्लाओं को शांति से अंदर ले गया। इससे मेडिकल टीम को सुरक्षित रूप से बाड़े में जाने का मौका मिल गया। इस सबको देखते हुए कहना होगा कि किसी भी चिड़ियाघर में जाने से पहले छोटे बच्चों के माता-पिता को डमी के लिए पेरेंटिंग किताब पढ़ने की जरूरत है, क्योंकि 10 साल बाद होने वाले इस अन्य मामले के माता-पिता कुछ ऐसे ही थे। बिंटी चुआ एक वेस्टर्न लोलैंड की गोरिल्ला है जो अपने दिन का आनंद ले रही थी, जब एक दिन 3 साल का लड़का उसके बाड़े में गिर गया। उस लड़के का हाथ टूट गया, कुछ चोटें आई और गिरने से वो बेहोश हो गया। बच्चे के माता पिता मदद के लिए चिल्लाते रहे। बंटी जुआ धीरे धीरे बच्चे के पास पहुँचा। उसने उस लड़के को उठाया और दूसरे गोरिल्ला से बचाने की कोशिश करने लगा। इसके बाद उस छोटे बच्चे के साथ बाड़े की दूसरी ओर वो चली गई, जबकि बिंटी जुआ का अपना बच्चा उसकी पीठ से चिपका हुआ था। वो चिड़ियाघर के रखवालों के प्रवेश द्वार पर पहुँची और मदद के लिए धीरे से उस नन्हे बेहोश बच्चे को वहाँ रख दिया। लेकिन बदकिस्मती से हमारे गोरिल्ला मित्रों के लिए ये हमेशा अच्छा नहीं होता। जब कुछ लापरवाह माँ बाप अपने बच्चों पर ध्यान नहीं दे पाते तो वे ऐसे ही किसी गोरिल्ला के बाड़े में गिर जाते हैं।
आप हरमबे का ही मामला ले लीजिए। जब एक बच्चा उसके बाड़े में गिर गया तो हरमबे ने बच्चे को बचा लिया। हाँ, उसने बच्चे को खंदक के पानी के बीच से खींच लिया। उसने उसे खड़ा किया और उसके कपड़ों की जांच की। 400 पाउंड के गोरिल्ला ने उस बच्चे पर हमला नहीं किया, लेकिन इस डर से उसे गोली मार दी गई कहीं वो हमला ना कर दे। हराम्बे के बारे में आपका क्या ख्याल है? फाइनल एंट्री से पहले कुछ ऐसे किस्से भी पेश हैं जो लिस्ट में शामिल नहीं हो सके। सन 1974 में कैंडेलारिया वेलानुएबा के जहाज में आग लग गई और जहाज डूब गया। तब उसे यही लगा कि उसके पास जिंदा बचने के लिए कोई रास्ता नहीं है। वो 12 घंटे तक सिर्फ एक लाइफ जैकेट के सहारे पानी में तैरती रही। उसकी बचने की उम्मीदें कुछ कम होने लगी थीं। समुद्र से एक बड़ा सा कछुआ ये देखने के लिए निकला कि वहां पर चल क्या रहा है। खुद को पानी से बचाने के लिए उसने कछुए के खोल को पकड़ लिया। कछुआ तुरंत ही तैरने लगा। विलानुएवा को लगा कि कछुआ जमीन की ओर जा रहा था, इसलिए उसने कछुए के खोल को दो दिनों तक पकड़े रखा। इस पूरे समय उस कछुए ने अपने उस यात्री के लिए पानी में गोता लगाने और खाने से परहेज रखा, जो वो जरूर करता अगर वो उस यात्री को बचाने के लिए मिशन पर ना होता। दो दिनों के सफर के बाद एक नौसेना के जहाज ने उसे बचाया और वो कछुआ समुद्र की गहराई में गायब होने से पहले विलानुएवा के लिए जहाज के चारों ओर घूमता रहा ताकि उसे सुरक्षित कर सके। अगला है वास्तव में एक वीर कुत्ता। 1917 में प्रथम विश्व युद्ध के दौरान 102वीं इन्फेंट्री रेजिमेंट की मुलाकात सार्जेंट गुड बॉय से हुई। सार्जेंट स्टबी, जैसा कि वो बाद में जाना जाने लगा, एक आवारा कुत्ता था जिसने रेजिमेंट का मन मोह लिया था। रेजिमेंट ने उसे अपने विंग में रख लिया, लेकिन उसके लिए अनजान इस स्टबी ने विदेशी सरजमी पर युद्ध के दौरान अनगिनत बार उनकी जानें बचाई। वो मस्टर्ड गैस को सूंघ लेता था और आर्टिलरी शेल्स की सीटी की आवाज सुनकर पहले ही अपने रेजिमेंट को आगाह कर देता था। स्टबी के यूएसए लौटने पर उसे सार्जेंट की एक अनौपचारिक रैंक से सम्मानित किया गया था। कई अमेरिकी राष्ट्रपतियों को स्टबी से उसके मिलिट्री रिटायरमेंट पर मिलने का अवसर दिया गया था। स्टबी की कहानी इतनी इंस्पायरिंग है कि 2018 में उसके जीवन पर आधारित एक एनिमेटेड फिल्म जारी की गई थी। वो सच में एक गुड बॉय ही था। नंबर एक, not an average bear. Robert Biggs North California में हाइक का मजा ले रहे थे जब उनकी नजर एक मादा भालू और उसके शावक पर पड़ी। उन्हें कुछ देर निहारने के बाद वो मुड़कर चलने लगे, लेकिन प्रकृति का खेल तो जैसे पूरा हुआ ही नहीं था। एक पहाड़ी शेर ने मिस्टर बिक्स की पीठ पर छलांग लगा दी, जिनसे वो अपने घुटनों पर गिर गए। अपनी जान के लिए लड़ने की कोशिश करने लगे। इसी बीच उनके नायक ने हस्तक्षेप किया। बिक्स जिस भालू को पहले देख रहे थे, उसने बिक्स को दूर खींच लिया। दोनों बड़े जानवर हाथापाई करने लगे। भालू की पकड़ से वो शेर निकलकर भाग गया, शायद दूसरे दिन किसी और हाइकर का शिकार करने के लिए। मिस्टर बिक्स को शेर के बदौलत कुछ गहरे कट मिले, लेकिन अगर वो मादा भालू ना होती तो इससे भी बुरा हो सकता था। खैर, इससे इतना तो साबित हो जाता है कि प्रकृति मदद के साथ साथ खतरों से भी भरी पड़ी है। क्या आपके पास जंगली जानवरों के द्वारा बचाव की कोई कहानी है? अगर हाँ तो नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर करें। हमेशा की तरह देखने के लिए शुक्रिया।